दोस्तो अगर आपका budget थोड़ो सा कम है और आप एक used laptop लेना चाहते हैं बहुती अच्छी condition में और बहुत अच्छी price में तो दोस्तो आप मेरी website www.zepa.com पे visit कर सकते हैं वहाँ पर आप cash on delivery order भी place कर सकते हैं दोस्तो एक बार visit जरूर करें अगर आपको कम price में अच्छी laptop चाहि अगर under 25,000 में कौन सा best laptop होना चाहिए देखिए दोस्तो 25,000 की price में आप क्या expect करते हैं एक laptop में आपको क्या मिलना चाहिए दोस्तो मेरे साब से आपको core i3 का processor 1 TV 4G RAM ये configuration तो आपको मिलना ही चाहिए और दोस्तो मैंने तीन laptop यहाँ पर ऐसे निकाले हुए हैं जहाँ पर आपको link मिल जाएगी जो भी चाहो आप purchase कर सकते हो लेकिन दोस्तो वीडियो को last तक देखना थोड़ा सा entertainment भी हमने plus किया हुए वीडियो में last में आपको दिखेगा थोड़ी सी हैसी आपको आएगी तो दोस्तो देखिए तीन laptop में बता रहा हूँ सबसे पहले number का जो laptop है sorry जो third number पर laptop है वो है Acer का E576 तो third number से शुरू करते हैं हम लोग क्योंकि तो यहाँ पर दोस्तो आपको मिल जाएगी 15.6 की full display आपको मिल जाएगी core i3 6 generation का processor है 2 GHz की clock की speed है 4 GB की RAM 1 TB की hard disk मिलेगी Windows 10 मिलेगा और price है 24,000 रुपेस बहुत अच्छा configuration है मैं कहूंगा कि यह जो price ह आप अगर किसी offline market में जाओगे ना मैं को बोलोगे ना कि मैंको यह configuration चाहिए i3 6 generation 1 TB 4 GB तो जो आपको price बताएगा वो कुछ ऐसी होगी 32,000 रुपे 34,000 रुपे या 30,000 रुपे उससे कम मैं आपको नहीं बताएगा लेकिन जो मैंने यह 3 laptop निकाले price भी कम है specification भी अच्छे है तो दोस्तो यह laptop आप Acer का E5 ले सकते हो, बहुत ही अच्छा है, i3 का 6 generation है तो definitely बहुत अच्छी आपको speed भी देगा, तो दोस्तो यह laptop 3 number पर आता है, आप दोस्तो इसके बाद बात करते हैं, बनोग 2nd number पर जो laptop आता है, Lenovo IdeaPad 320e, totally same configuration कोई भी फरक नहीं है, जो मैंने इससे laptop बताया, और यह laptop Lenovo का, और Acer का same configuration है, स्रिफ परक इसमें यह है कि Lenovo एक brand है, मतलब Acer से ज़्यादा इस पर ट्रस्ट करते हैं Lenovo पे, दोनोग ब्रैंड है लेकिन इस पर थोड़ा से ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं, तो अगर आप Lenovo पसंद करते हैं, तो यह laptop ले सकते हो, इसकी भी price सिर्फ 300 रुपए जादा है, 24,300 रुपए, दोनों बहुंत अच्छे laptop है, look wise आप एक बार compare कर लीजीगा, images देखके, तो कौन सा जो आपको अच्छा लगे, description में link है, order कर लेना, अब दोस्तो जो first number पे जो laptop आता है, वो है Micro Max Alpha, दोस्तो यह laptop first number पे क्यों है, मैं आपको बताता हूं, 15.66 की display आपको यहाँ भी मिलती है, Core i3 5th generation मिल रहा है, और 1.6 GHz की clock speed यहाँ पर आपको देखने को मिल जेगी, 500 GB की hard disk, लेकिन RAM जो है, यहाँ पर आपको मिलती है, 6 GB की, और दोस्तो Windows 10 operating system, और जो price एस की, वो है 21,590 रुपए, तो कहीं ने कहीं, 20,000 रुपए आपके बच रहे हैं, दोनों laptop अगर पहले वाले आप compare करोगे 24,000, 24,300, यहाँ पर आपको 21,590 रुपए में यह जो laptop मिल रहा है, यहाँ पर आपको 2500 भी save हो रहे है, बहुती अच्छी price में best laptop मिल रहा है, मैं कहूंगा, अगर आप 20,000 तक का budget हैना, तो definitely go with this, यह laptop आप दुरंत दे लिजेगा, और 6 GB की भी RAM मिल रही है, तो price भी कम हो गई, RAM भी आपको थोड़ी सी बढ़ गई, तो यह laptop आप ले सकते हो, बहुती अच्छा laptop है मेरे हिसाब से, बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, वीडियो लास तक देख के जाना, और comment में बतान नेस्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए, तुसी जा रहे हो, तुसी ना जाओ, मूथने जा रहे हैं, पकड़ोगे,